विडियो जो गाड़ी हमारे पास पर रिव्यू है दिस किया की रियो और यह गाड़ी बजट सेगमेंट में आती है यह गाड़ी हैजबेक सेगमेंट में आती है उसके रेवादा गाड़ी के फ्रंट पे ग्रिल भी आती है गाड़ी का अच्वाण्पे प्रिवेटीड और पाकिस्तानी चेयां के मताबिक पाकिस्तानी कार के लिहाज से इसके इंचिरिए के डिजाइन काफी बेहतर है and coming to the center console, जो गाडी का center console है, उसके अदर AC आता है, उसके इलाव मुल्टिमीडिया controls आते हैं, एर्वेंट्स आते हैं, उसके इलावा gearbox होगारा आते हैं, Coming to the instrument cluster, instrument cluster के अदर autometer, speedometer के लाव़ TFT आती है Coming to the steering wheel, जो गाड़ी का steering wheel है उसके अदर trip meter reset उसके लाव multimedia controls आते हैं उसके लाव़ coming to the right side of steering wheel, हमाँ पास headlight adjustment के लिए options आती हैं Coming to the driver's door, driver's door के अदर हमाँ पास side mirror के controls आते हैं उसके लाव़ 4 automatic windows के control आते हैं Coming to the driver's door, हमाँ पास एक story compartment आते हैं उसके इलाव़ speaker भी आता है driver's door के अंदर Coming to the central armrest, जो central armrest है उसके नीचे story compartment भी आता है उसके इलाव़ दिर्मयान में cup holders की जगा भी मुझूद है और गाड़ी के अंदर manual handbrake आती है उसके इलावा जो गाड़ी का central console है उसके अंदर जो air vents आते हैं गाड़ी के AC के उसके इलावा multimedia के controls आते है multimedia audio controls को support करता है उसके इलाव़ यह upper mounted LEDs है और इसके इलावा गाड़ी के अंदर aux की support, usb की support उसके इलावा phone की support, radio etc. तमाव support गाड़ी के अंदर मुझूद है और जो गाड़ी का AC है that is conventional kind of AC हम आपाँ nobs वाला AC है, no digital climate control उसके इलावा गाड़ी के अंदर usb port की option भी मुझूद है सब्सक्राइब के अंदर उसके इलावा gearbox CVT 5 speed transmission के साथ आता है और जो air vents है उसके इड्द के glossy material इस्तमाल हुए और overall जो गाड़ी के dashboard के अंदर material इस्तमाल हुए that is hard plastic जो गाड़ी को कोई इतनी बुई लुक नहीं देता जो पाकिस्तानी standards है जो पाकिस्तानी गाड़ी है उसके मुकाबले जो hard plastic इस्तमाल हुए that is pretty better उसके अलावा जो गाड़ी का steering है that is telescopic और वो two-way adjustable है उपर और नीचे हो जाता है और जो गाड़ी के overall जो build quality है as compared to other Pakistani headbacks is much better और जो गाड़ी का steering वह है उसके उपर भी leather की wrapping हुई है उसके इलावा coming to the upper mounted LEDs एक front पे LED आती इसके इलावा एक back पे LED आती है उसके इलावा एक driver के सर के उपर भी storage compartment आता है and then we have shade or nothing fancy going wrong जो गाड़ी की seats है and that are fabric जो गाड़ी की तमाम seats fabric है और ज्यादा leather के इसमाल नहीं हुआ गाड़ी के अंदर उसके एलावा जो गाड़ी की seats के इसमाल है that is manual electronic adjustment नहीं आती गाड़ी की seats के अंदर या किसी और छीस के अंदर जो गाड़ी overall है वो किसी बहुत ज्यादे impressive electronic controls के साथ नहीं आती मतलब के ज्यादा camera दो ज्यादा sensor फगयरा गाड़ी के अंदर नहीं आते एक normal hatchback है ये गाड़ी कोई extra controls के साथ नहीं आते और coming to the boot space जो गाड़ी की boot space है वो as a hatchback काफी है मतलब 3-4 suit के साराम से गाड़ी accommodate कर सकती है उसके इलावा lifting of the boot space mat we have a spare tire as well as the instrument for replacing the spare tire उसके इलावा back side पे किया थी branding आती है उसके इलावा जो back tail lights है वो simple tail lights है उसके इलावा उसके इंदर side indicators और reflectors भी आते हैं उसके इलावा upper mounted brake lamps भी आते हैं उसके इलावा back पे wiper भी आता है और जब हम आएं side के door handles पे तमाम door handles हैं body colored और गाड़ी के जो wheels है that come with 16 inches of alloy rims और जो गाड़ी के wheels or tiles है वो imported है मतलब पुरी के पुरी गाड़ी जब imported है जारी से बार tiles से imported होंगे और coming to the back side of the car जो गाड़ी की back side है उस पे इतनी ज्यादा spacing नहीं है मतलब कि गाड़ी इतनी ज्यादा खुली नहीं है from back जो leg space है on the back side that is not ample ठीक और जो back seats है उसके अंदर भी seat belt दी गई है और headdress भी दिये गएं back seats के उपर मतलब कि फुफा seat type है back seat की और उसके इलावा जो back side है उसके उपर भी एक USB hub दिया गया है for charging and other purposes और जो गाड़ी के overall बाकी चीजें है वो compatible है to the market मतलब के इस तरह की गाड़ियों में और इस range की गाड़ियों में पाकिसान में भी यही कुछ आता है more or less जो गाड़ी का engine है that is 1.4 liter engine उसके इलावा यह इसी किसम की और technology के साथ नहीं आता इसलिए सिर्फ और सिर्फ यह एक engine ही engage होता है when driving none of the motor or any other thing fancy is going on उसके लाव coming to the pricing जो गाड़ी की pricing है that is pretty fancy right now क्योंके जो मैंने salesman वगएर से पूछा था तो वो कह रहे थे कि they are only selling Kia Carnival वो Kia Sportage और Kia Rio को नहीं बेच रहे और वो सिर्फ और सिर्फ किया Carnival को बेच रहे क्योंके इन दोनों गाड़ीों के जो prices है on taxis etc वो काफी ज्याद हैं जिसकी वैसे गाड़ी की overall price काफी ज्यादा बढ़ जाती है और वो customer friendly नहीं रहती तो इस वाय से वो Kia Rio को नहीं बेच रहे और जब मैंने उनसे पूछा pricing के बारे में अंदादन तो वो कह रहे थे कि 18 से 20 लाग के दर्मयान कीया Rio की pricing होगी और उसके इलावा coming to the end comment the video that you want to see उसके इलावा guys stay tuned for the Kia Carnival's review that will be coming soon और वो इंतमाम रिवीव में सबसे सबसे सब कम्रेंसी रिवीव होगा so guys if you like the video don't forget to comment below and subscribe to the channel peace out